lalkitab में ज्ञान और गुरु का महत्व। आलंकारिक शब्दों में lalkitab के विद्यार्थी इन चार लाइनों पर ध्यान दें। सूरज के बगैर किस्मत एक अंधेरी चीज है और हवा के बगैर सूरज की गर्मी दम घोंटने वाली होती है। जिसका सूरज ऊंच होता है, जमाने की हवा उसके पाँव पकड़ती है, यानी मदद करती है। मंगल की लाली उसे सुरखरू कर देगी। सूरज की रेखा जितनी शाखदार होगी उतनी ही मजबूत होगी। डॉट पहली दो लाइनों के अर्थ। सूरज को ज्योतिष में इल्म, ज्ञान और रोशनी का कारक माना गया है। सूरज का न होना या रोशनी का न होना अंधेरे का जीवन होता है, यानी ज्ञान की रोशनी के बिना किस्मत में अंधेरा ही रहता है। बृहस्पति को ज्योतिष की भाषा में हवा माना है। हवा के बिना रोशनी एक स्थान से दूसरे स्थान पर नहीं जा सकती, इसलिए ऐसे समय में सूरज की गर्मी जब हवा न हो दम घोंटने वाली होगी। lalkitab इल्म की ये लाइनें बताती हैं कि ज्ञान और गुरु क्या हैं और इनका आपस में क्या ताल्लुक है। इल्म या ज्ञान का कारक सूरज है और ज्ञान की रोशनी को आगे चलाने वाली हवा का कारक गुरु या बृहस्पति है। यानी ज्ञान और गुरु दो अलग अलग चीजें हैं। सूरज अगर ज्ञान है तो इस ज्ञान को चलाने वाला यानी एक स्थान से दूसरे स्थान, एक इंसान से दूसरे इंसान तक पहुंचाने वाला गुरु या बृहस्पति है। हवा या गुरु के बिना ये ज्ञान आगे नहीं जा सकता, इसलिए बृहस्पति अपनी हवा के द्वारा इस ज्ञान का विस्तार करता है या इस ज्ञान को दुनिया तक पहुंचाता है। इसलिए इसे बृहस्पति यानी विस्तार सहित का नाम मिला है। आकाश में फैली हुई सुगंध या दुर्गंध का प्रसार या विस्तार हवा ही करती है। अब गुरु या बृहस्पति का ये काम हुआ कि ज्ञान, सूरज की रोशनी को एक जगह से लेकर दूसरी जगह पहुंचाना, यानी गुरु का कर्तव्य है ज्ञान का विस्तार करना। अगर गुरु ये काम न करे तो क्या होगा? यानी वो ज्ञान को आगे न ले जाए या औरों को न दे तो फिर वही सूरज की गर्मी, सूरज का ज्ञान दम घोंट देने वाली हो जाएगी। ज्ञान के आदान प्रदान से संबंधित बहुत ही बहुमूल्य बात छिपी हुई है इन आलंकारिक शब्दों में। वो ये कि अगर कोई इंसान इस दुनिया में किसी से ज्ञान, कल्याणकारी विद्या प्राप्त करता है और उस विद्या को वो आगे किसी और को नहीं देता तो वह उसके लिए दम घोंटने वाली हवा का काम करेगी। इस विषय की तीसरी लाइन है, जिसका सूरज ऊंच होता है, जमाने की हवा मदद उसके पाँव पकड़ती है।
मंगल की लाली उसे सुर्खरू कर देगी। यानी जिसका ज्ञान ऊंच दर्जे का होता है, जमाने की हवा, किस्मत उसका साथ देती है और उसे इस दुनिया में सुरखरू कर देती है, यानी दुनिया में उसका नेक नाम होता है। इस विषय की चौथी लाइन है, सूरज की रेखा जितनी शाखदार होगी उतनी ही मजबूत होगी। शाखदार रेखा का अर्थ है अनेक शाखाओं का होना, यानी ज्ञान का ज्यादा से ज्यादा से बांटना या विस्तार करना उस ज्ञान को मजबूत या पायदार करेगा।